नमस्कार, आप देख रहे हैं MP news. मैं हूं आपके साथ दिव्या विजयवर्गीय। एमपी न्यूज के न्यूज रूम से सीधे जुड़ गई हूं आप सभी के साथ में कुछ अहम खबरों को लेकर। madhya pradesh की सबसे बड़ी खबर जिसने अभी तक पूरे madhya pradesh को ही नहीं बल्कि पूरे भारत देश को झंझोर कर रख दिया है। खबर है मंदसौर की। मंदसौर की वो प्यारी सी बच्ची जो अभी भी बहुत ही दयनीय स्थिति में है, अभी भी वो हॉस्पिटल में एडमिट है। हुआ था उसके साथ बहुत गलत, दरिंदों के द्वारा उसका रेप केस जो है वो दर्ज हुआ था। ऐसे में कई सारे जो सियासत है वो भी गर्मा गई है, या कई सारे लोग जो हैं, संस्थाएं वो आगे आकर इसमें जो है वो इंसाफ की मांग कर रही हैं। पूरे मामले के लिए हम बात करेंगे संदीप जी से और जानते हैं इस मामले को और भी ज़्यादा करीब से, उस मामले की पूरी सच्चाई। संदीप जी, ये मामला जितना गलत इसको कह सकते हैं, जितना दयनीय ये मामला है, उतनी ही दयनीय स्थिति आज अभी उस बच्ची की हो रही है, उस परिवार की हो रही है।
जी हाँ, आ, इस ये अपने आप में एक ये बहुत ही बड़ा मामला और बहुत बेहद ही विभत्स घटना है। और ये जो पूरा मामला है मंदसौर का मामला, जो अब आ, जो पिछले दिनों हमने देखा था कि कठुआ गैंग रेप ने जिस तरीके से तूल पकड़ा, उसी तरीके से ये पूरा मामला तूल पकड़ते हुए नज़र आ रहा है। साथ ही चुनावी साल है, तो आगामी चुनाव को देखते हुए भी इस पूरे मामले पे अब सियासत तेज हो गई। तमाम जो विपक्षी नेता है वह इस मामले को लेकर जो है मैदान में नज़र आ रहे हैं और लगातार सरकार की नाकामियां साबित करने में लगे हैं। ऐसे में देखना होगा कि ये मामला किस तरीके से सियासी रंग ले रहा है और किस तरीके से तम, तमाम तरह के जो विपक्षी दल हैं वो इसका विरोध कर रहे हैं। वहीं पूरे देश भर में जो है तमाम सामाजिक संगठन के लोग जो हैं इसे लेकर सड़कों पर उतर आए हैं और लगातार आरोपियों को फांसी देने की मांग कर रहे हैं।
बिल्कुल, फांसी की मांग तो यहाँ पर हो रही है, फांसी भी बेशक उस दरिंदे को होगी, पर बात यहाँ पर गौर करने वाली बात यह है कि इस घटना पर भी सियासत जो है वो पूरी तरीके से गर्मा गई है। हर कोई इसमें चुनावी साल को देखते हुए हर कोई आगे आकर इस पर कुछ ना कुछ दांव पेच खेल रहा है। पर ये वाकई में बहुत ही विभत्स घटना है, बहुत ही गलत घटना जो हमारे प्रदेश में ये देखने में आई है। इस पर अंकुश कब लगेगा ये तो वक्त बताएगा। पर एक जो दूसरी घटना है इसी घटना से जुड़ी हुई, वो ये कि जब एमवाय अस्पताल में उस बच्चे से मिलने के लिए विधायक सुदर्शन गुप्ता वहां पर पहुंचे, उसी के साथ में मंदसौर सांसद वहां पर पहुंचे थे, तो ऐसा क्या कह दिया विधायक जी ने कि मामला जो है वो तूल पकड़ता नजर आया। उसके बाद अब वो सफाई देते हुए नजर आ रहे हैं। बात करेंगे हम युवराज जी से।
जी हाँ, निश्चित तौर पर दिव्या मैं मैं आपको बता दूं कि सबसे पहले तो मैं आपको पूरी घटना बताता हूं कि जो दर्शक इस बारे में नहीं जानते हैं उन, उनको मैं विस्तार से बताना चाहता हूं कि 26 जून के दिन एक आठ वर्षीय बालिका अपने स्कूल के बाहर खड़ी थी और घर जाने का इंतज़ार कर रही थी अपने पापा का, परंतु उतने में ही एक आरोपी आता है, उसको मिठाई का लालच देकर उस लड़की को दूर कहीं एकांत में ले जाता है और दुष्कर्म की घटना को अंजाम देता है, जिसके बाद उस आरोपी ने, उस दरिंदे ने उस लड़की का गला भी रेत दिया था। परंतु किस्मत के बलबूते आज वो लड़की अपने जीवन और मौत से संघर्ष कर रही है और indore के MY अस्पताल में भर्ती है। आ, मामला को तूल पकड़ते देख काफ़ी सभी राजनीतिक दल एकदम से सक्रिय हो गए हैं और जो बीजेपी के विधायक है सुदर्शन गुप्ता, वो भी MY अस्पताल में बच्ची को देखने पहुंचे थे मंदसौर के सांसद सुधीर गुप्ता के साथ में।
जी। बिल्कुल। जी।
एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें कि सुदर्शन गुप्ता जो विधायक हैं वो पीड़िता के माता-पिता से ये कहते हुए दिख रहे हैं कि आप सांसद जी का धन्यवाद दीजिए कि वो इतनी दूर से यहाँ आए हैं।
बिल्कुल।
तो वाकई में ये काफ़ी एक शर्मनाक बयान देखा जा रहा है और बहरहाल विधायक जी ने किस परिप्रेक्ष्य में बोला है ये तो मैं नहीं जानता, परंतु जो उनके शब्द हैं वो काफ़ी गलत है, क्योंकि संवेदना और ढांढस बंधाने की बजाय वो धन्यवाद देने का बोल रहे हैं पीड़िता के माँ बाप को। जिसके बाद जो मंदसौर के सांसद है सुधीर गुप्ता, उनका भी बयान आया है, एक सफाई पेश की है उन्होंने। उन्होंने कहा है कि जो विधायक सुदर्शन गुप्ता जैसे कर्मठ और जुझारू जो विधायक हैं, उनका ये बयान काफ़ी शर्मनाक है और उन्होंने ये भी कहा है कि ऐसा बयान उनको नहीं देना चाहिए, उनको ढांढस या संवेदना शब्द बोलना चाहिए बजाय कि धन्यवाद से। उन्होंने ये भी कहा है कि गलती से विधायक जी के द्वारा ये शब्द निकल गए हैं। वहीं जो विधायक सुदर्शन गुप्ता है उन्होंने भी एक अपना सफाई का वीडियो पोस्ट किया है जिसमें विधायक सुदर्शन गुप्ता ये कहते हुए नजर आ रहे हैं कि उनका किसी भी तरीके से किसी की भी भावनाओं को ठेस पहुंचाने का ध्येय नहीं था। बहरहाल उनका जो वीडियो है वो तोड़ मरोड़ के तोड़ मरोड़ के पेश किया जा रहा है। तो और उन्होंने ये भी कहा है विधायक सुदर्शन गुप्ता ने कि वो सख्त से सख्त कार्रवाई की मांग करते हैं आरोपियों के खिलाफ। बहरहाल ये जो बयान है इसके बाद जो विपक्षी दल है उन्होंने ये मामला काफ़ी उछाल दिया है और क्योंकि कुछ ही माह में विधानसभा चुनाव भी होने वाले हैं तो विपक्षी दल भी ये नहीं चाहता है कि ये मामला ठंडा पड़े, जो कि नहीं होना चाहिए।
बिल्कुल। राजन बिल्कुल राजनीतिक दलों को, जितने भी राजनीतिक दल हैं जो इस पर सियासी रोटियां सेकने की कोशिश कर रहे हैं, उनको इस वक्त ये समझना चाहिए कि फिलहाल जो ज़रूरी है कि आरोपियों को सज़ा मिले, आरोपियों को कड़ी से कड़ी सज़ा मिले, ताकि इस तरीके की घटनाओं पर अंकुश लग सके। तो उस तरफ हमें ध्यान देने की ज़रूरत है। बात करते हैं अब एक बड़ी घटना जो 6 जनवरी को हुई थी indore में, जब डीपीएस स्कूल की बस हादसा हुआ था, जिसने पूरे indore शहर को गमगीन कर दिया था, जब कई सारे बच्चे जो हैं वो अपनी आंखें एक बार बंद हुई तो फिर खोल ही नहीं पाए। उसमें एक बच्ची थी खुशी, प्यारा सा नाम, आज उसकी जो ज़िंदगी है वो खुशियों से भर गई है, पर कल तक वो बच्ची कोमा में थी। उसकी ज़िंदगी में खुशी भरने का जो श्रेय है वो दुनिया के दो बड़े डॉक्टरों को जाता है, जिनकी वजह से आज खुशी पूरी तरीके से ठीक है, उसकी याददाश्त लौट आई है और अब वो स्कूल भी जा रही है। पूरी जानकारी के लिए बात करेंगे अब अवनीश से। अवनीश जी, बड़ा दुखद समाचार मिला था जब इस तरीके की घटना हुई थी, उसके बाद खुशी के होश में आने का सभी को इंतजार था और आज वो दिन आ गया है।
जी दिव्या, वो जो एक्सीडेंट हुआ था उसमें छः बच्चों की डेथ हुई थी और उसमें एक बच्ची थी जिस जो काफ़ी गंभीर रूप से घायल हुई थी, उसके दिमाग में पानी भर गया था और उसके बाद उसको एडमिट कराया गया था जो सेमी कोमा में सेमी कोमा की स्थिति में थी और उसका इलाज किया था डॉक्टर नूरानी ने और उनकी डॉटर ने। फ़िलहाल बालिका की तबीयत अच्छी है, उसके शरीर में हरकत आना चालू हो गई है उसके, लेकिन सीधे सीधे साइड में थोड़ी सी कमजोरी है। तो डॉक्टरों का कहना है कि कुछ समय में तीन सर्जरी होने बाकी है, उसके बाद वो धीरे धीरे वो रिकवर हो जाएगी।
बिल्कुल, तो यहाँ पर वाकई में एक बड़ी खुशी की बात है ये, जिन्होंने जो उस हादसे को अभी तक भूले नहीं हैं, उन लोगों को भी जब इस इस बात का पता चला तो उनको भी इस बात पर काफ़ी खुशी महसूस हुई है। बात करते हैं एक और खुशी की यहाँ पर खबर आ रही है, जिसमें चौवालीस सप्ताह की कठिन ट्रेनिंग करने के बाद में 200 नव आरक्षक अब madhya pradesh की सुरक्षा में तैनात हो जाएंगे। दीक्षांत समारोह आयोजित किया गया जिसमें 200 नव आरक्षकों ने शपथ भी ग्रहण की। बात करेंगे हम देवजी से पूरे मामले पर।
जी अ, मैं आपको बता दूं कि मामला आज सुबह सुबह जो है एक देखा जाए तो पुलिस के जो नए आरक्षक थे वो जब परेड के लिए मैदान पे निकले तो एक अलग ही नज़ारा देखने को मिला। मतलब मैं ये नज़ारा भी चाहूँगा कि आप देखें कैमरे की नज़र से। इनकी जो बिल्कुल इनकी तकरीबन 44 हफ्ते की ये ट्रेनिंग होती है। मैं आपको बता दूं कि बहुत ही कठिन ट्रेनिंग होती है। ये बीएसएफ एसटीएफ कहा जाता है इन लोगों को। और ये एसटीएफ और बीएसएफ के जवानों ने आज पहली बार परेड में हिस्सा लिया और इनका शपथ ग्रहण समारोह भी हुआ जिसमें एडीजी से लेकर तमाम पुलिस महकमे के बड़े अफसर मौजूद रहे। उनकी मौजूदगी में इन्होंने एक निष्ठा और कर्तव्य परायणता की शपथ ली और ये बहुत ही मनमोहक नज़ारा जो है कि नहीं आज इन नौ आरक्षकों ने पेश किया।
बिल्कुल, तो आ, हमेशा प्रदेश की रक्षा और सुरक्षा में तैनात रहने वाले नव आरक्षक अब जुट गए हैं प्रदेश की रक्षा करने के लिए, प्रदेश को सुरक्षित रखने के लिए। बड़ी कठिन परीक्षा देनी पड़ती है इस मुकाम तक पहुंचने के लिए पुलिस जवानों को, और आज वो परीक्षा में पास होकर आज वो उस मुकाम को उन्होंने हासिल कर लिया है। अब बात करते हैं एक बड़ा मामला जो जितना पुराना होता जा रहा है, एक नए नए पन्ने अपने आप में खुलते जा रहे हैं। बात कर रहे हैं हम राष्ट्रीय संत भैयू महाराज के बारे में, जिनके बारे में अब एक और नया चैप्टर खुल गया, एक और नया पन्ना खुला है, जिसमें उनके एक खास दोस्त ने ये बात पुलिस के सामने कही है कि भैयू महाराज ने जब पहले जीवित समय में जब अपने दोस्त से वो बात करते थे तो उस वक्त भी उन्होंने डॉक्टर आयुषी का जिक्र करते हुए अपनी परेशानियां बताई थी। क्या परेशानियां थी भैयू महाराज की और किस तरीके का ये मामला है, क्या नया मोड़ इसमें आया है, बात करेंगे हम यशस्वी से।
जी। भैयू महाराज की जब से आयुषी से शादी हुई थी तब से ही वे तनाव में रहने लगे थे और उनके दोस्त ने बताया कि कुछ दिन पहले वो भंडारी हॉस्पिटल में एडमिट थे कुछ बीमारियों को की वजह से, तो वो फूट फूट कर रोने लगे थे आयुषी का नाम लेकर। और जब आयुषी उनके साथ में थी वहाँ पर तो वो दोस्त के सामने कुछ कह नहीं पाए, लेकिन जैसे ही आयुषी कुछ देर के लिए गई वहाँ से पार्किंग में, पार्किंग तक, तो भैयू महाराज ने फिर उनके दोस्त को बताया कि वो बहुत बे-, वो बहुत तनाव में है और बोले कि मैं आत्महत्या कर लूँगा और ऐसा शूट करने की बात भी उन्होंने कुछ कही थी।
जी, तो यहाँ पर ये देखना बिल्कुल आपको समझ में आ रहा होगा कि भैयू महाराज को पहले ही ये चीज़ें जो है वो समझ आ गई थी कि उनका भविष्य क्या होने वाला है, किस तरीके से वो परेशान थे। तो ये वाकई में एक तरीके का पारिवारिक विवाद जो है वो सामने आया है। साथ ही एक बात और मैं यहाँ पर ऐड करना चाहूँगी, उनके दोस्त ने ये तक कहा है कि भैयू महाराज द्वारा अब उनके दोस्त को ये कहा गया था कि डॉक्टर आयुषी ने भैयू महाराज को कई बार पुलिस थाने घसीटने की बात भी कही थी। अब इसके पीछे की क्या कहानी है, कितना सच है इस बात में, वो तो वक्त आने पर पता चलेगा। आज हमने वो बड़ी खबरें खबरों से आपको रूबरू कराया जो आपको जानना था बेहद ज़रूरी। MP news की एडिटोरियल टीम 24 घंटे सातों दिन उन खबरों पर काम करती है और आप तक पहुंचाती है सबसे पहले। आगे भी कई और खबरें बची हैं जिन पर काम चल रहा है और बहुत सारी खबरें हैं जो आपको जाना है बेहद ज़रूरी। आप mp news पर वो खबरों को देख सकते हैं। धर्मेंद्र यादव के साथ दिव्या विजयवर्गीय, mp news.